अब यह मोली घंज है में चो के दुलिया का यह जो ज्यान है यह छो पहले तुम्हाइब को बताता हूं कि यह आम लुक कहां है कि इस गाव में यह दुलिया सहर कों सा से रहे यह जो कच्रा मुख तो एवाड बाटा गया अभी दुल्या अपने पुरे एंडिया के अंदर जिसमें लाखो सहर थे एक दोने लाखो सहर उसमें दुल्या सहर को नौवा नंबर दिया गया आप नौवा नंबर दिया गया नौवा नंबर एवाड दिया गया तो आप देखि और यह नववा नंबर पूरे एंडिया के अंदर पूरे बारत के अंदर एवाड प्राप्त सहर है तो जाहिर सी बात है जो सहर का नंबर लगते है जिसको एवाड मिलता है उस सहर में इतना घान इतना कच्रा है तो जो सहरों को एवाड नहीं दिया गया जो दूसरे सहर है जो और ज्यादा पीछे नम्बरात हैं जिनके तो उस सहर का क्या हाल होगा तो आप जो लोग भी यह वीडियो देख रहे हैं ये तो मैं बारत के लोगों को भी बताना चाता हूँ और जो बारत के बाहर रहते हैं während country के लोग उनको भी बताना चाता हूँ करून कि यह हमारे देश में देखिए जिस सहरे को इवार दिया जाता है ऊत्स सहर Meें गंदगी रहती है यह मेंड में यहाँ कड़े रह fid़ी का मक्सद सिर्फ यह दोलुदिया की वीपने में इलाके का में हल है तो दूसरे इलाकों बारत सरकार के तरफ से तो एक सवाल ये उट्टा है कि किस बुनियात पे दिया गया क्या बारत में दुसरे सहरों में इससे ज़्यादा गंदगी है अगर इससे ज़्यादा गंदगी है तो एवाड देना लाजमी अगर एवाड ही बाटने आपको तो ठीक है दूलिया सहर को एवाड दिये हो ठीक है लाजिम है लेकिन अगर आप स्वच्छता के उपर से एवाड दिये है तो दुलिया को तो एवाड का हक ही नहीं बनता यहां कि माहा नगर पालिका को हक ही नहीं बनता कहीं ऐसा तो नहीं कि केंद्रो सरकार जो बीजीपी की बैटी हुई है यहां पर म अगर पालिका में भी बीजीपी बैटी हुई है महापूर बीजीपी का है तो वो बीजीपी बीजीपी आलोग एवाट देने के लिए किया कि यह मामला तो नहीं है अखिर बात क्या है अगर आप दुल्या सहर के आहलात देखेंगे तो पूरे दवा काने आपको पूल है डॉक्त्रों को आराम करने का वक्त नहीं मिल रहा है उसकी वज़ा यह है कि इतने ज्यादा पेशंड है और टोटल पेशंड मलेरिया टाइपाइड बुखार कालरा जितनी गंदगी मच्छर यह जब से जो बीमारियां होती है सब यहीं बीमारी में मुलवीत हैं यहां की अवाम यहां की नगरपाली का काम करने के लिए तैयार नहीं है यहां का अभी आप देखिए यह जो कच्रे निकले है गटर के पहले बात तो हम जब सफाय अधिकारी को फोन लगाते है कि भाईया यह गटर ब्लॉक है पानी भाई नहीं रहे रोड़ पानी आ गया तो गटर है हम निकाल का भी जा रहे है लेकिन जो ठेका दिया गया है कच्रा उठाने का यह टेका दिया गया है तो अब आप देखिए कि एक कच्रा कितने दिन में उठेंगा और बात वही होती है कि 15-15-20 दिन कच्रा उठता नहीं है वो कच्रा वापस गटर में चले आता है फिर गदी दूल्या-जहर को मैनिका गांधी से बहुत बड़ा प्रॉब्लमическая में मेनिका गांधी से ये गंदगी से तो अवाम परिशानी एंग उसके पावजोर्त मैनिका गांधी ने कायदाल आया था कि भै कुत्तों को मार नहीं सकते दूल्या-जहर में इतने हुपत्तों हो गिंटी दुल्या सेहर में कम हो जाएगी और जानौरों जो कुट्ति यह वह बढ़ जाएंगे तो मुझे यह लगता है कि मैनिका गांधी को इनसानों से जादा साहिद कुट्तों से प्यार है हमने दुन्या मानागर पालिका में कही मरतबा कंप्लेन दिये हैं कि जो कुत्ते अगर उसको मारने का काइदा नहीं है तो उसको कम से कम पकड़ कर ले जाओ कहीं दूर जंगल में ले आके छोड़ दो जाओ उनकी नस्बंदी करो ना तो मान अगर पालिका उनकी नस्बंदी कर पा रहा है ना ही उनको उढ़ा के जंगल में ले के जा रहा है और मैं तो यह कहना चाहूँगा कि अगर मैनिका गांधि को इस्ता कुत्तों से प्लाव है तो उनके बंगले पे लया लया कर दिया जाए सारे कुत्ते तब उनको इंसानों का इसास होगा, मासुम मासुम बच्चों को कुप्ते काट रहे हैं, बड़ों को काट रहे हैं, जानौरों को चीर फाल कर रहे हैं, तो दूलिया सहरेक में बहुत सारी समस्या हैं, अभी तो हम यह दो समस्या पर बात करें, आगे बहुत सारी समस्याओं प बात करेंगे